SSC CGL 2024 का नोटिफिकेशन बहुत जल्द आने वाला है, लेकिन उसके Vacancy के जो पूरे के पूरे डेटा हैं वो ऑलमोस्ट निकल के आए हैं आरटीआई रिप्लाई से। और जब आप देखेंगे इन डेटास को तो आपको लगेगा कि अरे वाह, इतनी सारी Vacancy आने वाली है और इस बार कुछ खास रहने वाला है। इस बार की Vacancy में आप सोचेंगे कि क्या वो जो भरमार है वो तो है ही है, लेकिन इस बार वो जो होता है ना पीए एसए या टीए, उनकी भरमार यहाँ पे नहीं है। इस बार अच्छी पोस्ट की भरमार होने वाली है। देखिए, कह तो राहुल गांधी ने भी दिया था कि 30 लाख नौकरियां हम लोग दे देंगे अगर हम आ गए 4 जून को, लेकिन कहने का मतलब है कि वो income tax inspector, GST inspector जैसी जॉब तो नहीं देने वाले, सिंपल सी बात है। और 30 लाख दे दे वही बड़ी बात है। एनीवेज, तो वो सब तो ठीक है, लेकिन उसके अलावा मैं बता रहा हूं कि आज जो है यहाँ पे एक रिकॉर्ड टूटा है कि बहुत सारी अच्छी Vacancy यहाँ पे देखने को हमें मिलेगी इस बार SSC CGL 2024 की। अगर आप तैयारी नहीं कर रहे तो जरूर कर लीजिए और गांठ बांध लीजिए कि यही वो Exam है जो एक बार में क्लियर कर लिया तो उसके बाद जीवन भर सुरखुरु रहेंगे, सुख शांति से रहेंगे और आपकी फैमिली भी अच्छी चलेगी, आपको कोई समस्या नहीं आएगा। और जब शादी करने जाएंगे तो हर कोई लड़की भी दे देगा, है ना। बहुत रिस्पेक्ट वाली जॉब्स हैं इसके अंदर, तो बहुत जबरदस्त है। आइए देखते हैं कि कौन कौन सी Vacancy अब जो है हमारे सामने आ चुकी है। तो आप देखिए कि सबसे पहले तो मैं जीएसटी के अंदर की बात कर रहा हूं, Inspector वाली Vacancy की बात कर रहे हैं, ठीक है, Inspector की। तो अगर हम <clears throat> चंडीगढ़ की बात करते हैं तो चंडीगढ़ में देखिए कि टोटल 120 Vacancy है। दिल्ली की बात करते हैं तो 166 है। इधर वाला डेटा अभी कंप्लीट इसलिए नहीं है क्योंकि प्रॉपरली अभी आना बाकी है, तो आरटीआई में जिस तरीके का आता है उस तरीके से मैंने बता दिया। जयपुर की बात करते हैं तो 29 जो है जीएसटी Inspector की, और जीएसटी Inspector एक ऐसी जॉब है कि जिसके अंदर अगर आपका हो जाए तो हाई चांस रहते हैं कि अगर ठीक ठाक नंबर है तो होम पोस्टिंग मिल जाए आपको। तो होम पोस्टिंग की भी मैं बात करने वाला हूं, बहुत काम की वीडियो ये, शेयर जरूर करना जितने भी लोग हो। <clears throat> इसके अलावा लखनऊ में 37, भोपाल की बात करते हैं तो 109, बहुत बढ़िया। और गुवाहाटी की बात करते हैं 78, कोलकाता की बात करते हैं तो 412 भाई मेरे, और बेंगलोर में 297, बहुत ही बढ़िया Vacancy. फिर <clears throat> भुवनेश्वर में 47, चेन्नई में 573, रिकॉर्ड तोड़ दिए भैया चेन्नई वालों ने तो। फिर इसके बाद गोवा में 7, बहुत सारे लोगों का गोवा में जाने का मन रहता है तो यहाँ पे अगर मिल गया तो मजे ही मजे आना, बीच किनारे बैठ के एंजॉय करना। फिर इसके बाद हैदराबाद में 204, बहुत बढ़िया। मुंबई में 128, फिर 83 Vacancy रांची के अंदर आपको देखने को मिलेगी। फिर तिरुवनंतपुरम में 93 और ऐसी वडोदरा में जो होगी 291। तो यहां से एक बहुत अच्छी Vacancy आप देखिए कि 2674 की लगभग लगभग 2700 की Vacancy आ चुकी है। हो सकता है अभी तो और अपडेट हो, तो 2700 Vacancy ऑलरेडी आ चुकी है भाई मेरे। और ये कौन सी है, 4600 ग्रेड पे की जॉब है। और ये मैं इसलिए इंपॉर्टेंट कह रहा हूँ क्योंकि क्यों बोल रहा था मैं रिकॉर्ड टूटेंगे, क्योंकि अगर इतनी लगभग मोटे मोटे तौर पे 3000 Vacancy इतनी अच्छी आ चुकी है तो इसका मतलब है कि ये हाई चांस है कि 5000 के आसपास जो है या फिर 5000 से ज़्यादा अच्छी Vacancy आए। मैं वो नीचे वाली जॉब्स की बात ही नहीं कर रहा हूं अभी, वो तो आएंगी ही आएंगी, लेकिन मैं अच्छी 4200, छियालीस सौ, अड़तालीस सौ, मैं इनकी बात कर रहा हूँ। तो पाँच हज़ार के आसपास अगर ये Vacancy आती है तो भाई बहुत तगड़ा हो जाएगा। अभी तो और भी मैं बताने वाला हूँ आपको। एक और यहाँ से क्रक्स निकाल के देखेंगे हम कि चंडीगढ़ से लेके जब आप गुवाहाटी तक जाएंगे तो ये लगभग आप देखिए कि ऊपर वाली बेल्ट में पड़ता है, भारत के नॉर्थ की साइड में एक तरह से पड़ जाएगा, बाकी का जो है इससे नीचे ही पड़ेगा। कोलकाता भी आप मिला सकते हैं मोटे मोटे तौर पर अगर मिलाना चाहें तो। जब आप इस, इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ को देखते हैं तो चंडीगढ़ का ये मतलब नहीं है कि सिर्फ चंडीगढ़, चंडीगढ़ में पंजाब, हरियाणा है ना, जे एंड के, वो सब भी इंक्लूडेड है। तो ऐसे करके जब हम देखते हैं तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है नॉर्थ वालों पे। बहुत सारे लोग होम पोस्टिंग लेना चाहते हैं तो उनके लिए एक अच्छी खबर यहाँ पे है कि जो लोग नॉर्थ से हैं वो अगर थोड़ी सी मेहनत करें तो वो अपनी होम पोस्टिंग उनको मिल जाएगी, क्योंकि अच्छी खासी नॉर्थ के अंदर Vacancy आ रखी है। ठीक है भाई, तो ये एक और क्रक्स मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अभी देखिए कि सी एच एस एल अपना लाइंड अप है, आने वाला है, बिल्कुल Exam ही आने वाला है इसके अंदर। तो तो जिसने भी प्रैक्टिस के लिए कोई किताबें लेनी है, मैंने अभी स्ट्रेटजी भी बना दी थी, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा सी एच एस एल की कंप्लीट स्ट्रेटजी का। तो ये किरण की तीन बुक्स हैं जो इंपॉर्टेंट है, जिनको आप यूज़ कर सकते हैं सी एच एस एल के अंदर। अभी एम टी एस का भी बहुत जल्दी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, बहुत सारे नोटिफिकेशन अब लाइंड अप है, आप कमर कस लीजिए, बैक टू बैक Exam आने वाले हैं। ये तीनों ही किताबें किरण की हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि बढ़िया ही होंगी। डिस्क्रिप्शन में मैं तीनों का लिंक दे रहा हूँ, इंग्लिश का, रीजनिंग का, मैथ्स का, तो वहां जाके आप इसको ले सकते हैं और अपनी तैयारी सी एच एस एल के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा जो जिन लोगों ने भी टेस्ट बुक का पास नहीं लिया है, तो मैं बता रहा हूं सबसे बड़ी जो गेम प्ले करता है वो Mocks ही करते हैं। अगर आपने Mocks में खुद को अच्छा कर लिया तो मैं कह रहा हूं कि वहां Exam में भी आपको वही रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगी, लगभग लगभग आपके सेम ही मार्क्स रहते हैं, पाँच दस परसेंट का वेरिएशन रह सकता है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि मॉक टेस्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस दीजिए और टेस्ट बुक सबसे बेस्ट है, आपको पता ही है। तो इनका जो थ्री जीरो सेवन रुपीज़ का पास है एक ईयरली वाला, और एक है फोर थ्री नाइन वाला। फोर थ्री नाइन वाले में प्रीवियस ईयर के पेपर भी इंक्लूडेड है। तो G V ten code use करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा ट्वेल्व परसेंट ऑफ मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है। ये देखिए बहुत सारे एग्जाम्स एक ही छत के नीचे आपको मिल जाएंगे, तो बढ़िया है, इससे बढ़िया तो क्या ही हो सकता है। ठीक है भाई, तो ये भी आप ले लीजिएगा। इसके अलावा अब मैं बात कर रहा हूं एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की। आपको पता है कि एक नई जॉब, नई पोस्ट जो है बयालीस सौ ग्रेड पे की जीएसटी के अंदर इंट्रोड्यूस की गई थी। हालांकि ये एक तरह से आप इसको जस्ट लाइक सीनियर टीए मान सकते हैं। जैसे एसएससी में क्या होता है, टीए हो गया, फिर उसके बाद सीनियर टीए हो गया, है ना। तो ये बयालीस सौ ग्रेड पे होता है, ये चौबीस सौ ग्रेड पे होता है। तो एक प्रमोशन के बाद दो से तीन साल की प्रमोशन, ये दो से तीन साल लगते हैं प्रमोट होने में, तब जाके सीनियर टीए बनते हैं इनकम टैक्स में। लेकिन जीएसटी में ऐसा नहीं है, जीएसटी में तो दसों साल लग जाते हैं यहाँ पे। तो कहने का मतलब है कि ये वाली जो है एक Inspector से जस्ट नीचे है ना, इसके बाद Inspector आप मान लीजिए मोटे तौर पे ये छियालीस सौ की होती है, लेकिन आप देखिए कि जस्ट Inspector से नीचे वाली अगर मोटे तौर पे देखा जाएगा तो ये एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की है। ये अभी देखिए और आएंगी, ये तो अभी सिर्फ मोटे तौर पे जो डेटा निकल के आ रहा है वही मैं बता रहा हूं आपको। जैसे चंडीगढ़ में देखेंगे तो तीस है, यानी कि इस बार नॉर्थ के अंदर बहुत हाई अपॉर्चुनिटी है। फिर लखनऊ के अंदर देखते हैं तो दो, अभी और आ सकती हैं, ये तो सिर्फ एक अंदाजा है। फिर भोपाल में आप देखेंगे तो तीन, गुवाहाटी में देखेंगे तो पाँच, कोलकाता में देखेंगे तो इकतीस, बहुत बढ़िया। चेन्नई में ग्यारह, और ऐसी हैदराबाद में देखेंगे तो ग्यारह, और फिर वडोदरा में यानी कि गुजरात में देखेंगे तो बारह, तो टोटल एक सौ पाँच यहाँ पे हो गई हैं। सत्ताईस सौ वहाँ थी, एक सौ पाँच यहाँ हो गई, अट्ठाईस सौ पाँच के आसपास Vacancy हो चुकी है टोटल। ठीक है भाई। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो एक नारकोटिक्स के अंदर देखिए कि बहुत समय के बाद Vacancy आ रही है, और हालांकि ये इतनी ही रिपोर्ट हुई है कि Inspector की पंद्रह, सब Inspector की अठारह, लेकिन ये अभी और आएंगी, इसकी गारंटीड है कि भैया आएंगी बहुत सारी Vacancy. तो कहने का मतलब ये है कि इस बार अगर सब कुछ अच्छा रहा तो हो सकता है कि नौ से दस हज़ार Vacancy हमें अच्छी वाली, मतलब कि जो एसएससी की रहती है, मैं पोस्टल असिस्टेंट वगैरह की बात नहीं कर रहा हूं बिल्कुल भी, आप गलती से भी उस चीज़ को इंक्लूड मत कर लेना। मैं इस वाली पोस्ट की बात कर रहा हूं जो एसएससी की कोर पोस्ट है, हो सकता है नौ से दस हज़ार अपने को देखने को मिले अगर सब कुछ सही रहता है तो। इसका कारण है कि ये भी है कि मिशन मोड पर सब कुछ चल रहा था, ये लास्ट ईयर है मिशन मोड का, और मोदी जी ने क्या कहा था कि भैया सभी डिपार्टमेंट्स कलेक्ट करके बताइए कि कितनी कितनी Vacancy यहाँ पे खाली पड़ी है, जिनको प्रमोट करना है उनको प्रमोट होगा, कैडर रिस्ट्रक्चरिंग हो रही है, बहुत कुछ हो रहा है अलग अलग डिपार्टमेंट्स में, जिसमें कि बहुत सारी Vacancy निकल के आएगी, जिस वजह से यहाँ पे हमें हाई Vacancy SSC CGL के अंदर देखने को मिलेगी। अगर आप अच्छे से तैयारी करें तो इस बार एक पोस्ट आपकी हो जाएगी, ये मैं बता चुका हूं ऑलरेडी आपको। हमने भी अपना जो GS का रामबाण दो हज़ार चौबीस है, इसी के अंदर अब बहुत जल्द हमारा अपडेशन आ जाएगा GS टू पॉइंट ओ का, इसी बैच में आएगा वो। जो बच्चा नहीं लिया है अभी तक ले लो भाई मेरे, क्योंकि इतनी Vacancy अब आने वाली है। सीएचएसएल आपका आगे पेंडिंग में है, एमटीएस, फिर उसके बाद सीजीएल, भाई बैक टू बैक आगे एग्जाम्स भरे पड़े हैं। अब नहीं पढ़ोगे तो अभी भी इलेक्शनों में घुसे हुए हो क्या भाई मेरे? अब नहीं पढ़ोगे तो कभी नहीं पढ़ोगे और कुछ नहीं होने वाला फिर तुम्हारे भविष्य का। सब राजनेता अपना अपनी सीट लेके निकल जाएंगे, कम से कम तुम पढ़ना शुरू कर दो, बहुत लेट कर दिया तुमने ऑलरेडी। तो इसमें इलेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में ट्वेल्व मंथ की वैलिडिटी और ट्वेल्व डबल नाइन में एट मंथ्स की, एटीन मंथ्स की वैलिडिटी है, सॉरी एटीन मंथ्स की, ठीक है। अगर आप कूपन कोड राम यूज़ करेंगे तो बहुत बड़ा आज हम डिस्काउंट इसके ऊपर दे रहे हैं। आप जाके चेक कीजिएगा हमारी एप्लीकेशन Gvkaksha एप्लीकेशन पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। जब आप जाके चेक करेंगे वहां पे ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको पता लग जाएगा बहुत बड़ा ऑफर है आज आप लोगों के लिए, तो आप इसको जाकर ले लीजिएगा, ठीक है। बहुत अच्छा खासा डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा। इसमें पूरी की पूरी GS की जिम्मेदारी मैं ले रहा हूँ कि मेरे को पता है कि GS में जो मैं बता दूंगा ना, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। किसी भी टीचर की उठा के GS चेक कर लेना और हमारी चेक कर लेना, कहानियों की फॉर्म में मैं पूरा का पूरा क्लास में याद करवा देता हूँ, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता है। और जो अपडेशन है वो इसी बैच में मिलेगी। और मैं आपको बता दूं कि इधर उधर से कहीं से किसी का भी बैच मत गलती से ले लेना। कई बच्चे क्या होते हैं कि सोचते हैं कि हम आ, कोई मेरा दोस्त दे रहा है मेरे को टेलीग्राम पे, उससे ले लेता हूं। भाई मेरे वो अपडेशन तुम्हें नहीं दे पाएगा। कारण उसका ये है कि अपडेशन अभी हम डाल नहीं रहे हैं, और अपडेशन जब हम डालेंगे तो वो हाई सिक्योरिटी के साथ डालेंगे, कोई भी बच्चा उसको कोई कॉपी नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं कर पाएगा। तो इसलिए आपको बोल रहा हूँ कि आपका पैसों का नुकसान हो जाएगा। और बहुत सारे लिंक हम ऑलरेडी डीएक्टिवेट करवा चुके हैं, तो किसी से भी कोई भी आप पचास सौ के चक्कर में सस्ते में मत लेने की सोचना। जो हम दे रहे हैं यही ऑथेंटिक है, यहीं पे अपडेशन मिलती है और कहीं पे कोई व्यक्ति आपको अपडेशन नहीं दे सकता। आप फिर आधा अधूरा कंटेंट पढ़ेंगे और सिलेक्शन से आप ही दूर रह जाएंगे। तो सिर्फ इसीलिए चंद पैसे पचास सौ रुपए बचाने के चक्कर में गलत जगह पे कभी भी मत जाओ, सही ऑथेंटिक जगह को जाओ और वहाँ से पढ़ो, डेफिनेटली सिलेक्शन आपके बिल्कुल दो कदम की दूरी पे है और इस बार अच्छी खासी Vacancy हम देख सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लिंक में मैंने डिस्क्रिप्शन में मैंने सभी लिंक्स दे दिए हैं, आप वहाँ जाके चेक कर लीजिएगा तो आपको और ज़्यादा बेहतर चीज़ें समझ में आ जाएंगी।